नमस्कार, हम डेस्टिनेशन IAS में आपका स्वागत करते हैं। साथ ही डेस्टिनेशन IAS के प्रकाशन समूह गुरुकृपा प्रकाशन की तरफ से प्रकाशित होने वाले पत्रिकाओं के नियमित पाठकों और मेरे विद्यार्थियों, आप सब लोगों से ये अनुरोध है कि आप हम जो सामग्री आप तक पहुंचा रहे हैं उस सामग्री का ध्यानपूर्वक अवलोकन करें और अपने परीक्षाओं की तैयारी करें। हमारे कोचिंग संस्थान की तरफ से एक पत्रिका प्रकाशित की जा रही है जिसका आप पाठकों ने बहुत शानदार तरीके से स्वागत किया है। इसमें चार अंक अब तक प्रकाशित हो चुके हैं। इसका जो पिछला अंक था वो एक जुलाई से लेकर 16 नवंबर 2022 तक का करंट था इसमें, और ये पिछले बीपीएससी मेंस के पहले हमने मार्केट में लॉन्च किया था। आपको ये सलाह दी जाती है कि अगली परीक्षाओं के लिए, विशेष करके जो बीपीएससी मेंस की परीक्षा देनी है उस परीक्षा के लिए आप इस पत्रिका का फिर से अवलोकन करें। इसमें आपको 16 नवंबर तक का अपडेट मिलेगा और उसके बाद उसका अगला अंक जो हमने प्रकाशित किया है वह 16 नवंबर से लेकर 31 जनवरी तक का कवरेज है। ये आपके सामने है, 16 नवंबर से 31 जनवरी तक का कवरेज है। हम इस पत्रिका को त्रैमासिक ढंग से प्रकाशित करते हैं, लेकिन इधर कुछ अपरिहार्य कारणों से इसका अगला अंक हम नहीं देने जा रहे हैं और इसलिए हो सकता है कि हमारे पाठक वर्ग को, हमारे विद्यार्थियों को कुछ परेशानी हो। उस परेशानी को दूर करने के लिए हम करंट अफेयर की एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जो आज से शुरू हो रही है और इसमें हम 31 जनवरी से लेकर के और 31 मार्च तक की पूरी घटनाओं का विवरण जो इसके बाद आना था वह पूरी घटनाएं तो नहीं जो, लेकिन जो महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से, उन सभी घटनाओं का विवरण हम आपको यूट्यूब चैनल के माध्यम से दे रहे हैं। पुनः यह पत्रिका आपके सामने आएगी सिक्सटी नाइन्थ के पीटी के समाप्ति के जस्ट बाद। उसके पहले आपका सिक्सटी एट्थ के लिए कोई दिक्कत ना हो और आपको मैटर कलेक्शन में दिक्कत ना आए, इसके लिए हम ये सीरीज आपको देने जा रहे हैं ताकि आप अपनी तैयारी को संपूर्ण कर सकें। हमारी पत्रिका ने आपके सामने एक अवसर दिया है कि आपको रेडी टू यूज सामग्री आप तक पहुंचाई जाती है और आपने काफ़ी बेहतरीन ढंग से स्वागत भी किया है इसका। हमारे पिछले तीन अंकों से आठ प्रश्न सीधे आए थे और उसकी चर्चा भी हुई है मार्केट में। तो अब इसके बाद यानी कि 16 नवंबर 2022 से 31 जनवरी 2023 तक का जो हमारा संकलन था, उसके बाद से 1 फरवरी से शुरू करते हुए और 31 मार्च तक का करंट अफेयर के सभी मुद्दे तो हम नहीं दे पाएंगे आपको, लेकिन जो बेहद चर्चा में है और जो बेहद ज़रूरी है परीक्षा के दृष्टि से, हम उन पर एक चर्चा स्टार्ट करने जा रहे हैं और आपको डेली या कम से कम अल्टरनेट डे एक वीडियो हम प्रोवाइड करेंगे और उसमें एक मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे विस्तार के साथ। आज हमारी चर्चा का विषय है अमृतपाल, पंजाब और राष्ट्रीय सुरक्षा। आपको अब तक मालूम चल चुका होगा कि आज के तारीख दिनांक 23 अप्रैल को अमृतपाल सिंह संधू को गिरफ्तार किया जा चुका है एनएसए के तहत और गिरफ्तार करके उसे डिब्रूगढ़ जेल में स्थानांतरित कर दिया गया है। इस पूरे प्रक्रिया में ये बेहद आश्चर्यजनक है कि एक बंदा जो 2022 में इंडिया आता है, पंजाब आता है और आते आते ही वो लगातार फेमस होता चला जाता है और एक ऐसा प्रोजेक्शन आता है समाज के सामने कि ये सेकंड जनरल सिंह भिंडरावाले है और इससे ये प्रतीत होता है कि khalistan movement जो कि 80 के दशक में समाप्त कर दिया गया था, उसको फिर से एक जान मिल गई है और इस तरह से हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा के सामने एक बड़ा खतरा सा सामने आ जाता है। अब उस खतरे में कितने बड़े गंभीर खतरे हैं और उन्हें हम कैसे डील करेंगे, इस पर आज हम इस बिंदु पे चर्चा करेंगे। हमारी चर्चा के बिंदु में चार प्रमुख पॉइंट होंगे। पहला, हम इसका परिचय लेंगे, फिर उसके बाद varish punjab de जिसका ये अध्यक्ष बना है उसका परिचय और उसका बैकग्राउंड समझेंगे। फिर जो हिंसक गतिविधियां इसने आने के साथ करी हैं और अन्य गतिविधियां जो करी हैं उनका परिचय लेंगे कि क्यों ये अचानक हीरो बनता चला गया पंजाब में। उसके बाद से इन सब के पीछे कारण क्या काम कर रहा है और इससे हम कैसे निपटें, समाधान का उपाय हमारे पास क्या हो, इन सब चीज़ों पे हम चर्चा करेंगे। तो चर्चा की शुरुआत हम करते हैं इसके जीवन परिचय से। आप देख रहे हैं बारहवीं तक पढ़ा हुआ आदमी है और आज ये धार्मिक गुरु बन के प्रवचन सुना रहा है लोगों को। बारहवीं तक पढ़ा हुआ आदमी दुबई में गया, वहाँ पे ट्रक ड्राइवर था, या कुछ सोर्सेस ये कहते हैं कि उसने वहाँ पर फैमिली ट्रांसपोर्ट बिजनेस को ज्वाइन किया था, उसमें मैनेजर था, जो भी था बहुत बड़ा नहीं था, साधारण इंसान था। और पंजाब के अमृतसर में एक जल्लू खेड़ा गांव है, उसी जल्लू खेड़ा गांव से इसका जन्म हुआ था। अचानक से ये बंदा हमें दिखाई पड़ता है पंजाब में varish punjab de नामक संगठन के चीफ के तौर पर, और ये अचानक से इस संगठन का चीफ इसे किसने बनाया यह भी आज तक किसी को नहीं मालूम। इवन varish punjab de संगठन के संचालक जो थे, स्थापक जो थे दीप सिद्धू, उनके परिवार वालों ने भी क्वेश्चन किया है कि ये कैसे बन गया, लेकिन बन गया। वो कैसे बना उस पर हम चर्चा करेंगे। अब ये संगठन में चीफ की हैसियत से आया आया या लॉन्च किया गया कुछ शक्तियों द्वारा, हम उनकी भी चर्चा करेंगे।
एक्चुअली दुबई में जब ये था तो ऐसा माना जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि ये आईएसआई के संपर्क में आया। आईएसआई जो कि पाकिस्तान की एजेंसी है और भारत में काफ़ी बदनाम है, उस एजेंसी के संपर्क में आया। संपर्क में आने के बाद से पाकिस्तान स्थित एक और संस्था है बब्बर खालसा इंटरनेशनल, उसका नेता है परमजीत सिंह पम्मा, उसके संपर्क में आया। और भिंडरावाले के भतीजे लखवीर सिंह रोड़े इसके संपर्क में आया। और खालिस्तान लिबरेशन फोर्स, ये भी पाकिस्तान स्थित संस्था ही है, खालिस्तान लिबरेशन फोर्स, उसका जो चीफ है अवतार सिंह खांडा, अवतार सिंह खांडा के संपर्क में आया। तो ये अचानक ही ऐसा तो हुआ नहीं होगा कि सभी लोग इसके संपर्क में आते चले गए होंगे। इसे संपर्क देने वाला कोई व्यक्ति होगा, सूत्र कोई बना होगा। वह सूत्रधार कौन है अभी इसकी तलाश जारी है, लेकिन हम मान के चल रहे हैं कि वो सूत्रधार आईएसआई है क्योंकि सब उससे जुड़े हुए हैं। उसके बाद खांडा ही वो व्यक्ति बना जिसने इसको बाकायदा खालिस्तानी बनने के लिए तैयार किया, उसका ब्रेन वॉश किया और खालिस्तान आंदोलन को फिर से चालू करने के लिए इसे तैयार किया, इसे जॉर्जिया में भेजा बाकायदा प्रशिक्षण लेने के लिए। और जब भारत में किसान मूवमेंट चल रहा था, उस किसान मूवमेंट के दौरान एक और घटना हुई थी बड़ी चर्चित। घटना ये थी कि 26 जनवरी 2021 को कुछ पंजाब के खालिस्तान समर्थक एक बड़ी भीड़ ने लाल किले पर पहुंच करके भारत के झंडे को उतारने और खालिस्तान के झंडे को फहराने की कोशिश की थी। इस कोशिश में जिस व्यक्ति का नाम आया वो व्यक्ति था दीप सिद्धू। दीप सिद्धू कौन था? तो ये पाकिस्तान के, सॉरी, पंजाब के फिल्मों का एक अभिनेता था, लोकप्रिय चेहरा था पंजाब के लिए और जरनैल सिंह भिंडरावाले की विचारधारा का समर्थक था। और उसी आधार पर इसने एक संगठन की स्थापना की जिस संगठन का नाम है वारिस पंजाब दे। वारिस पंजाब दे संगठन का अर्थ, इसका शब्द हिंदी में कहेंगे पंजाब के उत्तराधिकारी। इन्होंने घोषित किया कि हम लोग पंजाब के उत्तराधिकारी हैं और इस तरह से कोशिश ये की गई दीप सिद्धू द्वारा और उनके संगठन वारिस पंजाब दे द्वारा कि सितम इसको वारिस पंजाब दे को, दीप सिद्धू को जरनैल सिंह की जगह पर प्लांट किया जाए। खालिस्तान की जो विचारधारा या खालिस्तान का जो आंदोलन ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद से ख़त्म हो गया था, उसे फिर से जिंदा किया जाए। अब इस क्रम में जब ये चीज़ें चल रही थीं तो उसी क्रम में ऐसा कहा जाता है कि इंटरनेट के ज़रिए दीप सिद्धू और अमृतपाल सिंह संधू की मुलाकात हुई। ये दोनों व्यक्ति आपस में कभी भी एक दूसरे से फिजिकली नहीं मिले हैं, नेट पर ही मुलाकात हुई। उस दौरान उसने अपनी विचारधारा का समर्थक पाया, बातें बढ़ीं। उसके बाद से ये कहा जाता है कि दीप सिद्धू में और इस पे अमृतपाल संधू में आपस में कुछ अनबन भी हो गई थी, सैद्धांतिक मुद्दों पे अनबन थी, इसलिए दीप सिद्धू ने उसे ब्लॉक भी कर दिया था। अर्थात संबंध बने भी थे और टूटे भी थे दोनों के बीच। अचानक से हुआ ये कि दीप सिद्धू बीच में एक घटना हुई और उस घटना के परिणाम स्वरूप दीप सिद्धू जो था वो मर गया एक कार दुर्घटना में। जस्ट लाल किला कांड के बाद कार दुर्घटना हुई और उस कार दुर्घटना में दीप सिद्धू मारा गया, मारा गया या मर गया। उसके बाद ये संगठन जाहिर सी बात है कि नीचे जाता, संगठन का चीफ खाली था और यही शायद वो उचित वक्त लगा इन लोगों को। कहा यह जा रहा है, I am not confirming, कहा यह जा रहा है कि वारिस पंजाब दे के जो का जो ऑफिशियल फेसबुक अकाउंट था उसको हैक किया गया और हैक करके और उस पर इसका नाम चढ़ा दिया गया। यानी एक दिन ये घोषणा कर दी गई कि अब दीप सिद्धू की जगह अमृतपाल सिंह संधू ने ले ली है। घटना पूरी ये होती है कि 4 मार्च 2022 को वारिस पंजाब दे के संगठन के चीफ के रूप में फेसबुक अकाउंट पर, उसके फेसबुक अकाउंट पर जो नाम शो किया जाता है, अब वो दीप सिद्धू का ना होकर के अमृतपाल सिंह संधू का होता है। जब ये चीज़ होती है तो हम दीप सिद्धू के परिवार वाले इस पे क्वेश्चन करते हैं, बाकायदा सरकार को शिकायत करते हैं कि इसकी जांच कराइए कि ये बंदा कैसे इस संगठन का अध्यक्ष बन गया। लेकिन सरकार वहाँ पे कोई एक्शन नहीं लेती है, सरकार सोई रहती है। जांच की मांग सरकार से की गई, लेकिन उस वक्त सरकार ने कोई तत्काल कदम नहीं उठाया। अगस्त 2022 में ये बंदा पंजाब लौटता है, यानी कि 4 मार्च 2022 को जब ये चीफ घोषित होता है तो ये पंजाब में नहीं है।
वो पंजाब में अगस्त में लौटता है 2022 में। अगस्त में जब लौटता है सितंबर 2022 में, आनंदपुर साहिब में इसे अमृत छकाया जाता है। ये क्या है थोड़ा सा जान लें कि सिख धर्म में औपचारिक रूप से दीक्षित होने की जो प्रक्रिया है वह प्रक्रिया अमृत छकाने के नाम से जानी जाती है। यानी इसे औपचारिक रूप से सिख गुरु के रूप में, सिख धर्म गुरु के रूप में या सिख प्रवचनकर्ता के रूप में या सिख सांगठनिक कर्ता के रूप में इसे औपचारिक रूप से आनंदपुर साहिब में इसे अमृत छकाया जाता है। और उसके बाद से एक हफ्ते बाद, उस घटना के एक हफ्ते बाद भिंडरा वाले, जरनैल सिंह भिंडरा वाले, जो कि ऑपरेशन ब्लू स्टार में मारा गया था, जो khalistan movement का नेता हुआ करता था, उसका गांव है मोगा डिस्ट्रिक्ट में रोडे नाम का। रोडे गांव के, रोडे गांव में इसकी दस्तरबंदी होती है। अभी दस्तरबंदी क्या है, तो औपचारिक रूप से आपने धर्म की दीक्षा ली, उसके बाद से आपको जो, आपकी जो पगड़ी बांधने की प्रक्रिया होती है, वह पगड़ी बांधने की प्रक्रिया दस्तरबंदी कहलाती है। ढेर सारी भीड़ जुटती है गुरुद्वारे में और उस भीड़ में बाकायदा खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जाते हैं। दुख की बात यह है कि ये नारे तत्कालीन पंजाब सरकार, जो अभी भी वही है, उसके कानों तक शायद नहीं पहुंच पाते। अन्यथा कार्रवाई तभी से शुरू हो जानी चाहिए थी जब इसे अमृत छकाया गया, जब इसकी दस्तरबंदी की गई। और दस्तरबंदी और सब चीज़ें, मैं जिन जिन जगहों का नाम ले रहा हूं, मैं अभी उनका इतिहास बताऊंगा आपको। ये सभी चीज़ें बेहद प्रतीकात्मक हैं। आनंदपुर साहिब, दमदमी टकसाल, फिर जरनैल सिंह का गांव, फिर आज जहां से ये गिरफ्तार हुआ है बंदा, वह उसी गुरुद्वारा से गिरफ्तार हुआ है। मोगा डिस्ट्रिक्ट के रोडे गांव से, जरनैल सिंह वाले गांव से ही आज ये गिरफ्तार हुआ है। ये सारी चीज़ें प्रतीकात्मक हैं, सिख की हिस्ट्री में इंपॉर्टेंट हैं। आनंदपुर साहिब वह जगह है जहां पे गुरु गोबिंद सिंह ने पहली बार खालसा का निर्माण किया था। फिर आनंदपुर साहिब वह जगह है जहां पर खालिस्तान प्रस्ताव तो नाम नहीं था, लेकिन आनंदपुर साहिब प्रस्ताव वहीं से पारित हुआ था। तो ये सारी चीज़ें प्रतीकात्मक हैं कि उनको कहाँ कहाँ ले जाके प्लांट करना है। यानी कि ये पूरी एक साजिश नज़र आती है जिसमें कि हर जगह उस जगह से उसको ऊपर उठाया जाता है जो पंजाबियों के संवेदना से जुड़ी हुई जगहें हैं। जब उसकी दस्तरबंदी हो जाती है उसके बाद वो सोशल वर्क पर निकलता है, दो काम करता है। पंजाब नशा से बहुत ही पीड़ित है। उड़ता पंजाब आपने फिल्म देखी होगी जो इसी के नशे पर बनी है।
तो अमृतपाल सिख युवकों को दो आह्वान करता है वहां से, नशा छोड़ो और दूसरा पवित्र सिख जीवन जियो, यानी सिखों के लिए मर्यादित जो जीवन की परंपरा है उस परंपरा का कठोरता से अनुसरण करो। और इसी चीज को आधार बनाकर वह पूरे पंजाब में जगह-जगह नशा मुक्ति केंद्र खोलता है। उन नशा मुक्ति केंद्र में नशा से पीड़ित युवकों को मुक्त करने की कोशिश की जाती है और वहीं पर वही नशा मुक्ति केंद्र उसके ऑपरेशन का हिस्सा बनते हैं। वहाँ पर वो अपनी निजी मिलिशिया बनाने की कोशिश करता है, जो आनंदपुर खालसा फोर्स या एकेएफ के नाम से वो उसको डेजिग्नेट किया जाता है। उसके बाद से वहाँ पर सैन्य प्रशिक्षण दिया जाना शुरू होता है। एक निजी मिलिशिया ये बनाने की कोशिश करता है, बाकायदा उस मिलिशिया की वर्दी, उसके बैजेज, उसका जो भी कांस्टेबल्स या जो भी हैं उनके नंबर्स वगैरह सारे पुलिस ने बरामद किए हैं। इस तरह से। और इसके साथ ये जगह जगह घूमना और घूम करके खालिस्तान से समर्थित विचारों को प्रचारित करना शुरू करता है। और इन सब चीज़ों के होते हुए पंजाब सरकार के कानों पे जूं नहीं रेंगती। उसे ये नहीं लगता कि कुछ अनुचित है, इस पे कोई कार्रवाई की जानी चाहिए। धार्मिक तुष्टिकरण की जो नीतियां हैं वो बदस्तूर जारी रहती हैं और इसका परिणाम एक बेहद हिंसक गतिविधि के रूप में आता है। अब हम आते हैं इसके हिंसक गतिविधियों पर। इससे पहले की गतिविधियां गुप्त रूप से चलती रहती हैं और कोई प्रतिक्रिया नहीं आती सरकार की तरफ से, लेकिन समाज प्रतिक्रिया दे रहा होता है। जो कट्टरपंथी तत्व हैं वो प्रतिक्रिया दे रहे होते हैं। गुरुद्वारों पे जरनैल सिंह भिंडरावाले की तस्वीरें लगनी शुरू हो जाती हैं और इसको सेकंड जरनैल सिंह भिंडरावाले की तरह से प्रोजेक्ट किया जाना शुरू हो जाता है। इस क्रम में एक घटना होती है नवंबर 2022 में। शिवसेना के एक नेता थे संदीप सूरी, वो बैठे हुए थे बाकायदा एक व्यापक धरना प्रदर्शन पर। सरेआम एक व्यक्ति वहां पहुंचा, पहुंच करके सरेआम गोली मारी। उस व्यक्ति ने, नाम था संदीप सिंह सन्नी, जो जिस गाड़ी से आया था उस गाड़ी पर स्टिकर लगा हुआ था, varish punjab de. इससे संलिप्तता उजागर हुई और उस दौरान पुलिस ने अमृतपाल सिंह संधू को घर में नज़रबंद किया।
उसके बाद से स्थिति ये हुई कि किसी व्यक्ति को इन लोगों ने, जो कि अमृतपाल या इनकी गतिविधियों के खिलाफ कुछ बोल रहा था या बोल रहा होगा, उसको इन लोगों ने किडनैप किया, किडनैप करके मारा पीटा, मार पीट करके छोड़ दिया। छोड़ दिया, वो थाने पहुंच गया। थाने पहुंच करके उसने एफआईआर दर्ज करा दी amritpal singh और इनके साथियों के अगेंस्ट कि मुझे किडनैप किया गया है, किडनैप करके मुझे मारा पीटा गया है। जवाब में पुलिस ने amritpal singh का एक साथी था लवप्रीत सिंह तूफान, उसको गिरफ्तार कर लिया। अब यहां के बाद जो किया उसने वह आश्चर्यजनक था और वह एक तरह से सीधे सीधे भारतीय राजसत्ता को चुनौती थी, पंजाब की तत्कालीन सरकार को चुनौती थी। इसने सिखों का एक बड़ा जत्था लिया, जत्थे के आगे पालकी पर गुरु ग्रंथ साहिब को रखा और गुरु ग्रंथ साहिब को आगे करके, यानी उनकी आड़ में, इसने अमृतसर का एक थाना है जहां पर इसे कैद करके हिरासत में रखा गया था लवप्रीत सिंह तूफान को, उस थाने पर इसने अटैक कर दिया। अटैक भी लोकतांत्रिक तरीके से धरना प्रदर्शन घेराव नहीं था, इनके सभी साथी हथियारों से लैस थे, बकायदा थाने में घुसे, थाने पर कब्जा किया। पुलिस के सामने समस्या यह थी, दो समस्याएं थी। एक समस्या यह थी कि आगे आगे गुरु ग्रंथ साहिब चल रहे थे, अगर रोका जाता तो उनकी बेअदबी होती, जिसे करने की इजाजत किसी को नहीं दी जा सकती। दूसरी समस्या यह थी कि शायद तत्कालीन सरकार अभी उहापोह की स्थिति में थी कि एग्जैक्ट एक्शन लिया क्या जाना चाहिए इस बंदे के खिलाफ, और इस बंदे ने थाने पर अटैक किया, अटैक करके और लवप्रीत तूफान को छोड़ने की बात करी। स्थिति ये आई कि एक तरह से पुलिस का आत्मसमर्पण जैसा दिखा। ऐसा ही हुआ था जबकि हमारे यहाँ, वहाँ पंजाब में जब जरनैल सिंह भिंडरावाले का दौर चल रहा था, वहाँ के एक आईजी थे अटवाल, स्वर्ण मंदिर के सीढ़ियों पर उन्हें सरेआम दीन दहाड़े गोली मारी गई थी। सौ पुलिसकर्मी अगल बगल में मौजूद थे, ये सरकार की रिपोर्ट है। सौ पुलिसकर्मी अगल बगल में मौजूद थे और उसमें से पचास के पास हथियार भी थे, बावजूद उसके कोई रिएक्शन नहीं आया और अटवाल की लाश दो घंटे तक वहीं लावारिस पड़ी रही और किसी पुलिस वाले को उसके करीब जाने की हिम्मत नहीं हुई। लगभग वैसी ही घटना अजनाला थाना कांड थी। इसने एक तरह से पुलिस को ही किडनैप कर दिया, थाने को किडनैप कर लिया और पुलिस को मजबूरन यह आश्वासन देना पड़ा कि हम लवप्रीत तूफान को रिहा कर देंगे।
हालांकि पुलिस ने नहीं रिहा किया, बाद में बाकायदा अदालती कार्रवाई के जरिए रिहा किया गया, लेकिन अदालत में पुलिस ने उसकी रिहाई का विरोध नहीं किया और इस तरह से लवप्रीत तूफान रिहा हो गया। इस रिहाई से नो डाउट अमृतपाल काफ़ी खुश होगा, उसे लगा कि उसने जो चाहा सो कर लिया। हिम्मत बढ़ी। हिम्मत बढ़ने का परिणाम ये हुआ कि उसने भारत के गृह मंत्री तक को ये धमकी दे डाली कि आपका भी वही हाल होगा जो श्रीमती इंदिरा गांधी का हुआ था। अब ये भारतीय राज्य सत्ता को, भारत की संप्रभुता को, भारत की सुरक्षा को सीधे सीधे चुनौती देना था। उसके बाद से पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान और भारत के गृह मंत्री श्री अमित शाह जी के बीच बैठक हुई। बैठक में चीज़ें तय की गई और उसके बाद से 18 मार्च 18 मार्च से कार्रवाई शुरू हुई, धरपकड़ शुरू हुई। उस धरपकड़ का परिणाम ये हुआ कि अब तक लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा लोग जो कि इनके ए के एफ से या varish punjab de से संबंधित थे या सहानुभूति रखते थे या इनके गुर्गे थे, उनकी गिरफ्तारी की गई। गिरफ्तार करके जेल में डाला गया। उसमें से पांच लोगों को, जिनमें अमृतपाल का चाचा भी शामिल है, उन पांच लोगों को गिरफ्तार करके उन पर एनएसए लगाया गया और एनएसए लगा के उन्हें डिब्रूगढ़ जेल ट्रांसफ़र किया गया। उसके बाद से अमृतपाल और पंजाब पुलिस के बीच शहमात शहमात का खेल चला। फाइनली आज दिनांक 23 अप्रैल 2023 को उसी जरनैल सिंह भिंडरावाले के गांव रोडे के गुरुद्वारा से अमृतपाल की गिरफ्तारी हुई और एनएसए लगाकर उसे भी डिब्रूगढ़ जेल सेंट कर दिया गया है। अब इस घटना के कारणों की पड़ताल जरूरी है कि अचानक एक बंदा आता है और साल भर में वो भिंडरावाले के रूप में जाना जाने लगता है और एक पूरी विचारधारा का प्रतिनिधित्व करने लगता है। ऐसी चीज़ें एक दिन में नहीं हुआ करती, ऐसी चीज़ें एक साल में भी नहीं हुआ करती। तो जो हुई हैं और जो दिख रहा है सतह पर, वो निश्चित तौर पर उसके कुछ बीज हैं जिनके हमें समझने होंगे। कहाँ से चीज़ें चल रही हैं उसको समझना होगा। और अगर सरकारें यह मानती हैं कि ये सिर्फ अमृतपाल लॉ एंड ऑर्डर का एक मसला है, तो ये गलत समझ है। No doubt law and order भी इम्पोर्टेंट है और उसका भी वो मसला है, लेकिन वो उतना ही नहीं है, वो उससे ज़्यादा है। और उससे ज़्यादा की समझ हमें पंजाब के इतिहास को समझ करके हो सकती है।
ऐतिहासिक तौर पर आप देखें तो 1909 में जब भारत शासन अधिनियम आया था, वहाँ से अंग्रेज़ों ने अपने डिवाइड एंड रूल को एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेस दिया था। फिर उस कॉन्स्टिट्यूशनल बेस को उन्होंने क्रमशः आगे बढ़ाया, फिर दलितों पर, फिर सिखों पर लेके चले गए। और जिस तरह की मांग मुसलमानों में आ रही थी, उस तरह की मांग सिखों में भी आई और उन्हें भी अलग से पृथक मतदाता मंडल देने की बातें हुई। वहाँ से ये अलगाववाद का बीज जो कि अंग्रेज़ों ने रोपा, आज एक वृक्ष बना धीरे धीरे। आज़ादी के बाद की स्थितियों में परिवर्तन आए। थोड़ा सा और पीछे जाएं अगर हम, तो जब पंजाब पर कब्जा किया था ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ उनचास में, हेनरी लॉरेंस को पंजाब की बागडोर दी गई। हेनरी लॉरेंस ने एक काम किया था उस टाइम, उसने पंजाब के सभी युवकों से और सभी लोगों से अनिवार्यतः यह कह दिया कि अपने हथियार रख दो, क्योंकि पंजाब एक लड़ाकू कौम है, इस पर कोई संदेह नहीं हो सकता। तो उन्होंने, हेनरी लॉरेंस ने सभी पंजाबियों से हथियार रखवा लिए। लेकिन वो समझदार व्यक्ति था, वो जानता था कि जिन हाथों ने हथियार पकड़े हुए हैं, अगर उनके हाथ से हथियार रखाया तो कुछ और उनके हाथ में थमाना पड़ेगा। और वो उसने थमाई कृषि की बागडोर। और उसके बाद पंजाब में नहरों का जाल भी बिछाया गया, डलहौजी के समय में भी, और पंजाबियों को एक लड़ाकू कौम से एक किसान कौम में बदलने का काम किया गया। वो लड़ाकू कौम और किसान कौम दोनों का एक मिक्सचर है। अब जब हम आज़ादी के बाद आते हैं तो प्रथम हरित क्रांति की बागडोर भी इन्हीं लोगों ने संभाली। पंजाब और हरियाणा के जाट लोगों ने, सिख लोगों ने, जाट ही दरअसल सिख हैं, जाटों के परिवार से एक एक व्यक्ति गुरु गोबिंद सिंह ने लिया था जिन्हें सिख यानी शिष्य बनाया था, तो उनमें बहुत विभेद नहीं है। उन लोगों ने प्रथम हरित क्रांति की बागडोर संभाली। अस्सी का दशक जब आता है तो प्रथम हरित क्रांति का जो असर है किसान जीवन पर वो कम होने लगा था। किसानों में उसकी खुमारी ढलने लगी थी और उसी ढलान में जो सत्तर और अस्सी का दशक है हमारा, वह सिर्फ पंजाब की नहीं बल्कि पूरे भारत में एक निराशा का दौर था, एक मोहभंग का दौर था। यह मोहभंग आपको हिंदी साहित्य में भी दिखेगा। वहाँ पर जो तमाम कवि आते हैं, लेखक आते हैं, उनमें ये मोहभंग दिखता है, है ना। और उसके बाद आधुनिकता और उसके साथ में ये चीज़ जो जो मोहभंग हमारे उपन्यास में, हमारी कहानियों में, हमारी कविताओं में उभर रहा था नई कविता के रूप में, और साठोत्तरी कविता के रूप में, वह इसी जनता का प्रतिबिंब था। उन, उस मोहभंग का लाभ उठाने की कोशिश की जरनैल सिंह भिंडरावाले ने और धीरे-धीरे वो एक यूथ आइकॉन बनता चला गया और न सिर्फ यूथ आइकन बना बल्कि विखंडनकारी तत्व बन गया। उस दौरान हुआ ये, 1971 की बात है, 1971 में लोकसभा के चुनाव, और इस चुनाव में जो पंजाब का चर्चित, पंजाब का पारंपरिक दल है जो धार्मिक टच लिए हुए शिरोमणि अकाली दल, उसे 13 में से मात्र एक सीट मिली। 72 में विधानसभा, पंजाब विधानसभा के चुनाव हुए। पंजाब विधानसभा के चुनाव में वो मात्र 24 सीटों पे सिकुड़ गया। वैसे भी भारत में धार्मिक दलों को कभी भी व्यापक जनाधार नहीं मिला है, ये इतिहास रहा है। शिरोमणि अकाली दल की जमीन हिल गई। शिरोमणि अकाली दल को यह लगा कि अब क्या करें, अब तो पंजाब से हम गए। तो उन्होंने अपनी हार की समीक्षा के लिए एक समिति गठित करी। साथ में यह भी उन्हें बताना था कि क्या करें कि हम आगे अपनी राजनीतिक जमीन को फिर से हासिल कर लें। वो जो समिति बनाई गई, 12 सदस्यीय समिति थी, उसमें 12 लोग थे, जिसमें प्रमुख में सुरजीत सिंह बरनाला, जो आगे चल के वो प्रधान मुख्यमंत्री बने वहाँ के, गुरचरण सिंह तोहड़ा जो कि शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष बने, प्रेम सिंह लालपुरा, ऐसे लोग थे। इन लोगों ने मिलकर के हार की समीक्षा करी और एक प्रस्ताव दिया कि अब राजनीति को नई दिशा देनी है। वह प्रस्ताव 16 अक्टूबर 1973 को 16 अक्टूबर 1973 को आनंदपुर साहिब गुरुद्वारे में औपचारिक रूप से पारित किया गया। इसीलिए उस प्रस्ताव को आगे आनंदपुर साहिब प्रस्ताव कहने की प्रथा चल पड़ी। आनंदपुर साहिब प्रस्ताव पारित हुआ। अब जो ये आनंदपुर साहब प्रस्ताव था, ये था क्या? तो इसमें इन लोगों ने ये तो नहीं कहा कि हम देश तोड़ रहे हैं, इन्होंने ये कहा कि हमें वास्तविक संघवाद चाहिए।
संघवाद के नाम पर इन्होंने ये प्रस्ताव रखा कि पंजाब को एक ऑटोनोमस स्टेट का दर्जा दिया जाए, विदेश रक्षा, दूरसंचार और मुद्रा ये सिर्फ केंद्र के पास रहे और बाकी सारे अधिकार पंजाब की सरकार के पास होने चाहिए। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि भारतीय संविधान में जो ये वर्णित है कि सिख भी हिंदू है, उसे अलग किया जाए और सिख को अलग धर्म के रूप में पहचान दी जाए। तो कहने को तो ये संघवाद को मजबूत करने वाली या संघवाद की मांग करने वाली एक प्रतिक्रिया थी, एक सिफारिश थी, एक प्रस्ताव था जिसे कि मानना था केंद्र सरकार को। लेकिन वास्तव में आप कर क्या रहे थे? ठीक वैसी स्टेटस एंजॉय करने की कोशिश कर रहे थे जैसा कश्मीर करता है। आप उस तरह से स्टेटस मांगने की कोशिश कर रहे थे। तो एक तरह की ये अप्रत्यक्ष तौर पर एक अलगाववादी विचारधारा ही साबित हुई। अब इसको आगे बढ़ाना था इन लोगों को, आगे बढ़ाना था और इससे अपनी राजनीतिक जमीन तलाशनी थी इनको, वो मिल नहीं पा रही थी फिर भी, क्योंकि इनके इस प्रस्ताव को इस तरह का कोई व्यापक समर्थन मिल नहीं रहा था। चुनाव हुए, ज्ञानी जैल सिंह मुख्यमंत्री थे वहां के, कांग्रेस की सरकार थी वहां पर, और कांग्रेस की सरकार को कोई ऐसा बंदा चाहिए था जो कि शिरोमणि अकाली दल के प्रभाव को कुंद कर सके, शिरोमणि अकाली दल के पैरेलल खड़ा हो सके। और तभी एक सिख बंदा उभर रहा था फिजाओं में, नाम था जरनैल सिंह भिंडरावाले। उसको कांग्रेस ने सपोर्ट करना शुरू किया। हम ये कहना बहुत उचित नहीं होगा कि सपोर्ट करना शुरू किया, क्योंकि इसके हमारे पास प्रमाण नहीं है, तो आप लिखें तो ये चीज़ ना लिखें। कांग्रेस ने एक तरह से मौन समर्थन दिया उनको, तुम जो कर रहे हो उसको रोकेंगे नहीं। ठीक वैसे ही जैसा अभी हुआ था अमृतपाल के संदर्भ में कि अमृतपाल जो कर रहा था उस पर पंजाब की सरकार तत्काल कोई कार्रवाई नहीं कर रही थी, ये मौन समर्थन। आगे जब अकाली दल को ये लगा कि हमारी तुलना में जरनैल सिंह आगे जा रहा है, तो कांग्रेस की रणनीति को टक्कर देने के लिए, उसे क्रॉस करने के लिए उन्होंने एक और चाल चली। वह चाल क्या थी कि कांग्रेस खड़ा कर रही थी जरनैल सिंह भिंडरावाले को शिरोमणि अकाली दल के वरक्ष, शिरोमणि अकाली दल ने जरनैल सिंह भिंडरावाले से हाथ मिला लिया। यानी अब जो जरनैल सिंह भिंडरावाले बोले वहीं शिरोमणि अकाली दल बोले। इन दोनों लोगों ने मिलकर के धर्म युद्ध का मोर्चा बनाया और उस धर्म युद्ध के मोर्चे के जरिए जो तबाही आई, उस तबाही का परिणाम पंजाब में सत्तर हजार लोगों की जान गई।
और पंजाब finally operation blue star जो कि 3 जून उन्नीस सौ चौरासी को हुआ, उसमें सेना को स्वर्ण मंदिर में प्रवेश करना पड़ा। और सेना को प्रवेश करने के बाद जरनैल सिंह भिंडरावाले मारा गया और उसके बाद पंजाब में अमन व अमान और शांति लौटी। हालांकि उसका मूल्य श्रीमती इंदिरा गांधी को अपनी जान दे के चुकाना पड़ा। उसी वर्ष श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या दो सिख अंगरक्षकों ने कर दी। इस तरीके से यह जो एक परंपरा जो 1909 से शुरू होती है, आगे बढ़ते हुए चौरासी तक आती है, आके इसको ख़त्म किया जाता है। तत्कालीन सरकार, विशेष करके पुलिस के जो उस वक्त के डीजीपी थे केपीएस गिल, उनका बेहद महत्वपूर्ण योगदान रहा इन सब चीज़ों में। ये जब चीज़ें चल रही थी उस वक्त पुलिसिया कार्रवाई भी तेज थी और उस पुलिसिया कार्रवाई से बचने के लिए कुछ सिख कट्टरपंथी यहाँ से पलायन कर गए और वो बेसिकली कनाडा में, अमेरिका में, ब्रिटेन में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, वहाँ जाकर के उन्हें शरण मिल गई, वहाँ पर वो निकल गए। अभी जो लोग उधर से आवाज़ उठा रहे हैं ये वही वाली पीढ़ी है जो 80 के दशक में पंजाब छोड़कर गई थी और वो उसी विचारधारा को लेकर गई थी और आज भी उस विचारधारा को वो सजोए हुए है और उसे इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश में है। तो ये इतिहास जब तक नज़र में नहीं रखा जाएगा तब तक चीज़ें ठीक नहीं होंगी। हमें उन तत्वों की पहचान करनी पड़ेगी जो उस वक्त से लेकर अब तक कंटिन्यू कर रहे हैं। अब ये जो समग्र काम हो रहा है, यानी कि खालिस्तान के आंदोलन को फिर से पुनर्जीवित करने का जो प्रयास हो रहा है, इस प्रयास के तीन केंद्र हैं। पहला केंद्र है भारत, दूसरा पाकिस्तान और तीसरा अन्य देश। अब इस भारत में क्या, तो ये समझें कि कश्मीर और पंजाब दोनों ही आतंकवादियों को समर्थन देने वाला पाकिस्तान, उन्हें प्रशिक्षण की सुविधा देने वाला पाकिस्तान, भारत को अस्थिर करने की कोशिश करने वाला पाकिस्तान, वो चुप नहीं बैठा। हालांकि कश्मीर में भी उसे मात मिली और पंजाब में भी मात मिली। पंजाब में मात मिलने के बाद भी उसका इंटेंशन कश्मीर पर था, लेकिन पंजाब पर भी था। और ये चीज़ शायद हमारी सुरक्षा एजेंसियां इनको इतनी गंभीरता से समझ नहीं पाई। हुआ क्या इस दौरान, 80 के बाद के दशक से पाकिस्तान ने पंजाब को बदलना शुरू किया। एक धीमा संक्रमण का जहर पाकिस्तान ने पंजाब को दिया। धीरे धीरे ये वायरल हुआ है मामला। वो क्या कि पाकिस्तानियों को, पाकिस्तानियों ने पंजाबियों को नशे का आदी बनाया।
पाकिस्तान से नशे की तस्करी पंजाब तक बॉर्डर स्टेट है, आसानी से हो जाती है। अब तो ड्रोन वगैरह भी आ गए हैं, उनके जरिए भी हो रही है, उससे पहले उनके वो जब नहीं थे तो भी हो रही थी। और पाकिस्तान का जो एक रिपोर्ट के मुताबिक ऐसा अनुमान है कि पंजाब में ऑलमोस्ट 15 परसेंट जो जनसंख्या है, युवा जनसंख्या, वो इस वक्त नशे की चपेट में है। और जो नशे की चपेट में है उससे कुछ भी करवाया जा सकता है, क्योंकि ये पान सिगरेट का नशा नहीं होता, ड्रग्स हैं और इनके लिए आदमी कुछ भी कर देता है। इस 15 प्रतिशत पे कंट्रोल। उसके साथ दूसरी चीज़, हथियारों की तस्करी। एक दौर रहा है पंजाब के गायकों, अभी एक गायक जिसकी हत्या हुई थी, काफ़ी चर्चा में भी है, है ना। इन गायकों ने अपने गीतों के जरिए उस हथियार कल्चर को, हाथ में दो दो हथियार लेकर के गाना गा रहे हैं, उस हथियार कल्चर को प्रमोट किया। सरकारें इस पर भी खामोश रहीं। तो एक नवयुवक जो नशे का आदी है और जिसके हाथ में हथियार है, वो कुछ भी कर सकता है। तो ये जो 80 के दशक के बाद का एरिया समय है, उसमें पाकिस्तान ने पंजाब को इस धीमे संक्रमण से अपने चपेट में लिया। उस दौरान जब दीप सिद्धू उठ खड़ा हुआ तो उसे अपने सपने दिखाई देने लगे, और उससे भी बेहतर मौका तब मिला जब दीप सिद्धू एक कार दुर्घटना में मारा गया। अब उसका संगठन खाली था, वहां पर बस अब कब्जा कर लेना था, और उस कब्जे के लिए पाकिस्तान ने कोशिशें करी और पाकिस्तान ने इसको प्लांट किया अमृतपाल सिंह संधू को, और प्लांट करके यहाँ पर भेज दिया गया। आज भी पाकिस्तान में Khalistan liberation force, Babbar Khalsa international, international Sikh youth federation, जिसका अध्यक्ष लखवीर सिंह रोड़े का भाई है, जरनैल सिंह का भतीजा, ये अभी पाकिस्तान में है, वहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं और वहाँ से सपोर्ट लेकर के ये बंदा, सारी सेटिंग उनकी है, ये सिर्फ एक मोहरा है, सारी सेटिंग वहाँ से हो रही है। तीसरा सेंटर जो बनता है अन्य देशों का, अभी मैंने चर्चा की थी कि अन्य देशों में जैसे सिख फॉर जस्टिस कनाडा का, या इस तरह के तमाम संगठन आपको दिखते हैं, जो कि आपने देखा कि जैसे ही अजनाला के बाद से सरकार ने कार्रवाई शुरू करी तो सैन फ्रांसिस्को में, लंदन में, न्यू वहाँ पे न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, हर जगह प्रदर्शन शुरू हो गए। भारत सरकार के विरोध में, अमृतपाल के समर्थन में या खालिस्तान के समर्थन में। तो ये अचानक नहीं होता।
अगर अमृतपाल से हमदर्दी नहीं तो इस तरह के कल्पना क्यों? आप कल्प रहे हो, लंदन के भारतीय दूतावास पर आप अटैक करते हो, अटैक करके भारतीय झंडा को गिराने की, खालिस्तानी झंडा को चढ़ाने की कोशिश करते हो। ऑस्ट्रेलिया में तो इस तरह की तमाम कोशिशें आती हैं जिसमें कि हिंदू मंदिरों पर आप खालिस्तानी नारे लिखते हो। कनाडा में ये चीज़ चल रही है, कनाडा में जनमत संग्रह रेफरेंडम का वो ढोंग करते हो। ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं अन्य देशों में, अभी जो मैंने कहा थोड़ी देर पहले कि ये जो अन्य देश में जो अभी सिख हैं, ये उस दौरान के गए हुए वो लोग हैं जो पुलिसिया कार्रवाई से बच करके यहाँ से भागे थे, और वो लोग अब उस सपने को फिर से साकार करने की कोशिश में है, और उसके लिए उन्हें एक मोहरा चाहिए था, और वो मोहरा आसानी से अमृतपाल सिंह बना। इसे प्लांट किया गया, बाकायदा एजेंसियों ने इस बात की जांच की है, और 40 करोड़ की फंडिंग का तो सबूत है सरकार के पास जो कि विदेशों से अमृतपाल तक पहुंची है। वो इससे बड़ा भी हो सकता है, आगे और ज़्यादा हो सकता है, अभी तो अनुसंधान चल रहा है, चीज़ें चल रही हैं। तो ये जो एक नेक्सस है जो भारत, पाकिस्तान और अन्य देशों के बीच फैला हुआ है, हमें इसके खिलाफ कुछ करना होगा। कैसे करेंगे हम उस पर बात करेंगे। अगली चीज़ की जब ये सारी चीज़ें हो रही थी, मैंने अभी कहा कि जब ये सारी चीज़ें हो रही थी तो पंजाब सरकार क्या कर रही थी? क्या जब रोड़े गांव में खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे और उसके बाद से ये बंदा शहर शहर घूम रहा है, उसके अगल बगल में हथियारों से लैस लोग घूम रहे हैं, यह चीज़ नज़र नहीं आई? आर्म्स एक्ट भी कोई चीज़ हुआ करती है, वो नज़र नहीं आई? क्या जांच करने की कोशिश की गई, उसे रोकने की कोशिश की गई? यानी कि राज्य सरकार को हम नो डाउट उसकी चुस्ती से ही वो पकड़ा गया है और कार्रवाइयाँ भी राज्य सरकार ने की हैं, लेकिन अगर शुरू में की गई होती कार्रवाई तो बात इतनी बढ़ती नहीं जितनी अब बढ़ चुकी है। बढ़ने का मतलब क्या हुआ? बढ़ने का मतलब ये नहीं कि अमृतपाल को पकड़ा, अमृतपाल को गिरफ्तार किया, नहीं, अमृतपाल ग्लैमराइज्ड हो गया, खालिस्तान की विचारधारा ग्लैमराइज्ड हो गई, ग्लोरीफाई हो गई। यह न होता, इसे रोका जाना चाहिए था, समय पे रोका जाना चाहिए था। इसे आप तत्काल राज्य सरकार को उसके लापरवाही के आरोप से मुक्त नहीं कर सकते। अगली चीज कि ये सारी चीजें हो रही हैं, इसके पीछे कुछ और भी है क्या? तो जी हाँ, कुछ और भी है। हमें इस पर गौर करना होगा आर्थिक कारणों पर।
अगर देश में किसान आंदोलन होता है और उसमें पंजाब का किसान ही मेनली नज़र आता है तो कुछ तो कारण होगा, कुछ रियल कॉजेज होंगे जिन पर की नज़र नहीं गई है सरकारों की। ठीक है कि उसके त, उसके लिए जो चीज़ें की गई उन पे कुछ लोगों की सहमति नहीं थी वगैरह वगैरह, लेकिन यही किसान किसान के रूप में क्यों दिखता है? बिहार का किसान क्यों नहीं बैठा था वहां पर जाकर के? कुछ दिक्कत है, उस दिक्कत को सरकारों ने एड्रेस नहीं किया है। और जो चीज़ मैंने अभी आपको बताई है कि हेनरी लॉरेंस ने एक लड़ाकू जाति को एक किसान जाति बनाया और आगे भी सरकारों की नीति उन्हें किसान ही बनाए रखने की है, इससे काम नहीं चलेगा। स्थिति क्या है कि पहली बार जब पंजाब में आतंकवाद शुरू हुआ तो उस वक्त भी हरित क्रांति के ढलान के दिन थे पंजाब के लिए। वह निराशा, हताशा ऐसे तत्वों को आगे बढ़ने के लिए खाद पानी साबित होती है। और आज की स्थिति क्या है कि जब आंदोलन खत्म हुआ, जरनैल सिंह भिंडरावाले मारा गया, पंजाब में अमन आमान लौटा, उसके बाद उसके बाद का समय भारत के संदर्भ में देखें तो दो चीजें हैं। एक चीज ये कि भारत में आईटी रिवॉल्यूशन आता है, सूचना क्रांति होती है भारत में, और इस सूचना क्रांति का लाभ बेंगलुरु को मिलता है। और उस वक्त का बेंगलुरु और उस वक्त का लुधियाना अगर आप कंपेयर करें तो बेंगलुरु लुधियाना के आगे एक छोटा सा शहर था, लेकिन आज स्थिति पलट गई है। यानी जो आईटी क्रांति हुई उस आईटी क्रांति का लाभ जो मिलना चाहिए था पंजाब को, कोई कंपनी नहीं गई उधर, कोई आईटी हब नहीं बना, कोई आईटी पार्क, इस तरह की चीजें जो कि उस वक्त की क्रांति से बाकी भारत लाभान्वित हुआ, पंजाब उस तरह से लाभान्वित नहीं हुआ। इस आईटी क्रांति ने भारतीय युवाओं को भारत से बाहर जाकर के अपने पंख खोलकर उड़ने की आज़ादी दी है, वह आज़ादी इन्हें नसीब नहीं हुई। नब्बे का दशक आया, नब्बे के दशक में हमने लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की प्रक्रिया शुरू करी। अब इस प्रक्रिया में कुछ हिस्सा पंजाब का होना चाहिए था, लेकिन दुर्भाग्य से चीजें उल्टी हुई। वास्तव में इस लिबरलाइजेशन का, इस एलपीजी रिफॉर्म का कोई फायदा पंजाब को उस ढंग से नहीं मिल पाया जिस ढंग से मिलने की अपेक्षा थी।
परिणाम ये हुआ कि कोई निवेश पंजाब तक नहीं गया, कोई कंपनी पंजाब तक नहीं गई। उल्टे इसका हो गया। उल्टे क्या हुआ तो लुधियाना जो कि वस्त्र उद्योग का केंद्र था उसकी जगह तिरुपुर हो गया। लुधियाना जो कि साइकिल उद्योग का केंद्र था, धीरे धीरे लोग साइकिल छोड़ते चले गए। और जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री आई वो लुधियाना नहीं गई, वो पंजाब नहीं गई, वो हरियाणा गई, गुड़गांव गई। तो ये जो दो क्रांतियां जिसे हमने अपनी आंखों से देखा है, उन क्रांतियों को पंजाबियों ने दूर से ही देखा है, वो उनके अगल बगल में घटित नहीं हुई। हालांकि बिहार की स्थिति इससे कुछ अलग नहीं है, बिहारियों ने भी नहीं देखी है, लेकिन बिहारी देश से अलग होने की बात नहीं कर रहा। तो इसलिए भी नहीं कर रहा क्योंकि हमारे यहाँ इस तरह की कोई विचारधारा है नहीं, उनके यहाँ है तो है तो पनप सकती है, उसे जब खाद बीज पानी मौसम मिलेगा वो उभर जाएगी। यह चीज़ सरकारों को ध्यान में रखनी थी। पंजाब का युवक अगर नशे का आदी है तो क्यों आदी है? क्योंकि उसके पास दो ही रास्ते हैं, या तो वो इस देश से बाहर निकल के अपने लिए कोई नया आसमान तलाशे, कोई नई जमीन तलाशे, या फिर नहीं तलाश सकता तो नशे में धुत रहे, और वही हो रहा है। और ऐसे निराशा के वातावरण में इन लोगों को, इस तरह के जितने भी सक्रिय तत्व होते हैं, इनके लिए ये सबसे आदर्श मौसम होता है, और वो आदर्श मौसम वहाँ के आर्थिक कारणों से है। इस पर काम करना पड़ेगा। अगली चीज, राजनीतिक कारण। 1970 का दशक और आज का पंजाब लगभग एक स्टेज में है। 1970 के दशक में भी पंजाब के जो पुरानी ने, पुराने नेता थे वो ढलान पर थे, या तो रिटायर रिटायरमेंट के कगार पर थे, या उनकी राजनीतिक जमीनें चली गई थी। और जो नया युवा वर्ग था, महत्वाकांक्षी वर्ग, वो किसी भी तरीके से उनकी जगह लेने के लिए आतुर था। वो किसी तरीके में एक तरीका जरनैल सिंह भिंडरावाले का आ गया, उसने पूरे पंजाब को एक तरह से कुछ दिन के लिए किडनैप कर दिया। ठीक वही स्थिति आज की स्थिति है। आज की स्थिति यह है कि शिरोमणि अकाली दल जैसा तब था वैसा अब हो गया है। प्रकाश सिंह बादल कुछ कर नहीं पा रहे। दूसरी तरफ कांग्रेस थी, लेकिन उसका जनाधार खत्म हो गया है अभी हाल के चुनाव में। बीजेपी, इसका जनाधार बना ही नहीं है। आप जो वर्तमान में सत्तासीन है, इसने चुनाव जीत लिया है, लेकिन सैद्धांतिक स्तर पर लोगों के दिमाग में आपको बैठने में समय लगेगा।
अर्थात एक राजनीतिक शून्यता की स्थिति है पंजाब में, और ऐसी राजनीतिक शून्यता जब भी होती है तो उसमें कोई भी महत्वाकांक्षी व्यक्ति आगे बढ़ जाता है, चाहे जिस तरीके से आगे बढ़े। अमृतपाल साल भर में आकर के इस तरह से छा गया, इसके पीछे इस राजनीतिक शून्यता की भी जिम्मेवारी है, क्योंकि जो बड़े लीडर होते हैं, जो कंट्रोल करते हैं इन किस्म की विचारधाराओं को, इस किस्म के लोगों को, वो पंजाब में है नहीं। अगली चीज, सामाजिक धार्मिक कारण। कहां से पनपा बंदा? आनंदपुर साहिब में अमृत छका, रोडे में दस्तरबंदी हुई, धर्म को आधार बनाया, धर्म को आधार बनाया और आधार बना करके एक पृथकतावादी आंदोलन का नेतृत्व करने लगा। जब इस आंदोलन में वो आगे उतरा तो नो डाउट समझिए कि विचारधाराएं हमारे पास जो हैं, खालिस्तान एक विचारधारा है और इस विचारधारा को हमें अपने प्रयासों से दबा के रखना होता है। उसके मानने, उससे सहमत होने वाला भी एक वर्ग होता है, वह वर्ग पंजाब में मौजूद है। उस वर्ग का समर्थन इस व्यक्ति को मिलना शुरू हुआ। उसके साथ साथ इसने नशा मुक्ति केंद्र जब खोला तो घर का कोई भी गार्जियन जिसका बेटा नशे में लगता है और अगर वो ठीक करके वापस भेज दे रहा है तो वो खुश होगा, उसका समर्थक हो जाएगा। यही चीज होनी शुरू हुई। नशा मुक्ति केंद्र सिखों के पवित्र जीवन जीने की, सिखों के धार्मिक जीवन जीने के जो इसके प्रवचन हुआ करते थे, इस प्रवचन के कारण साथ में गुरुद्वारे, अभी कहाँ से पकड़ा गया है? गुरुद्वारा से। छिपा कहाँ हुआ था इसके पहले भी गुरुद्वारे में, आगे भी कहाँ कहाँ छिपता था जो रिपोर्टें आई थी गुरुद्वारे में। यानी कि गुरुद्वारों का एक वर्ग है जो इस किस्म के तत्वों को सपोर्ट कर रहा है। समाज का एक वर्ग है जो इस किस्म के तत्वों के साथ खड़ा है। हमें उनकी भी पहचान करनी होगी और उनके असंतोष को भी दूर करना होगा। अब चलते हैं समाधान की दिशा की तरफ। पहली चीज़ तो ये कि पुलिसिया कार्रवाई, अभी मैंने कहा भी था कि सिर्फ पुलिसिया कार्रवाई से नहीं होगा, लेकिन बिना पुलिसिया कार्रवाई के भी इस तरह की चीज़ें नियंत्रित नहीं हो पाती, तो शुरुआत तो हमें यहीं से करना पड़ेगा। अब उस शुरुआत में क्या करना पड़ेगा, तो मुख्य काम जो अमृतपाल की गिरफ्तारी है, जिसके लिए बाकायदा 36 दिनों से शहमात का खेल चल रहा था, वो आज ख़त्म हो गया, वो गिरफ्तार हो गया।
अब गिरफ्तार हो गया तो हमें ये पहचानना होगा, उससे पूछताछ करनी होगी, पूछताछ करके उसके पीछे कौन लोग हैं इसकी जानकारी लेनी होगी और जानकारी लेकर के उसका जो भी नेटवर्क है उस नेटवर्क को ध्वस्त करना होगा। पहली चीज़, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। हालांकि इस पर कार्रवाई सरकार की तरफ से हुई है और मैक्सिमम लोग जो हैं वो पकड़े भी गए हैं, तो नेटवर्क को ध्वस्त करना पहला काम होगा। उसमें जब ये गिरफ्तारियां हो रही थीं तब आपने देखा होगा कि कई पंजाब के जो राजनीतिक दल हैं, जिसमें शिरोमणि अकाली दल भी था, उसने ये मांग करी है कि भाई निर्दोष सिख युवकों को जो भारत पंजाब सरकार ने गिरफ्तार किया है उनको छोड़ा जाए। शिरोमणि अकाली दल तो यहाँ तक उसे लीगल सपोर्ट देने की बात भी कर रहा है। तो इस तरह से हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि जो लोग पकड़े गए हैं वो सब दोषी हैं, लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते कि जो लोग पकड़े गए हैं वो सब निर्दोष हैं। उनकी पहचान होनी चाहिए। अन्य जो नहीं पकड़े गए और फील्ड में हैं उनकी पहचान होनी चाहिए, और विशेष करके उसमें से जो भी लोग आपराधिक गतिविधियों में लिप्त रहे हैं उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई, उसमें कोई हिला हुज्जत नहीं होनी चाहिए। कठोर कानूनी कार्रवाई, यद्यपि यह जरूर होना चाहिए कि कोई निर्दोष सिख युवक उसमें न रहे, इसकी पहचान करना बेहद संवेदनशील मुद्दा है। तो इसमें सिख लोगों को असंतुष्टि नहीं होनी चाहिए, उन्हें ये कंफर्म होना चाहिए, सिख आवाम को ये कंफर्म होना चाहिए, पंजाब के लोगों को ये कंफर्म होना चाहिए कि जो लोग पकड़े गए वो अपराधी थे। एक भी निर्दोष अगर सजा पाता है तो ये नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत के खिलाफ होता है और वो असंतोष को जन्म देता है, लेकिन जो दोषी है वो छूटना भी नहीं चाहिए। तो कठोर कानूनी कार्रवाई वे लोग जो कि किसी भी तरह की आपराधिक गतिविधियों में लिप्त रहे हैं उनके अगेंस्ट होना चाहिए। अगली चीज़ जिस पर कि पुलिस को और हमारे तमाम एजेंसियों को काम करना है, हमारे ईडी को काम करना है, सीबीआई को काम करना है, कि फिनांस कहाँ से आ रहा है, इसको रोको। उसकी कमर तोड़ने का आसान उपाय उसके फिनेंशियल सोर्सेस को तोड़ना होता है, उसको आइडेंटिफाई किया जाना होगा कहाँ कहाँ से अमृतपाल को फंडिंग मिल रही थी और उस फंडिंग के सोर्सेस को तोड़ना होगा। चौथी जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, और ये सिर्फ अमृतपाल के स्तर पे नहीं पूरे पंजाब के स्तर पर होनी चाहिए, जिसकी अभी मैंने चर्चा की थी कि एक लंबे समय में धीमे संक्रमण के जरिए पाकिस्तान ने पंजाब के युवाओं को नशी नशीले पदार्थों का और हथियारों का आदी बनाया है। और कमाल की बात ये होती है कि जो आतंकवादी समूह हुआ करते हैं उनका हथियार तस्करों के साथ, उनका नशा के तस्करों के साथ, या फिर उनका हवाला कारोबारियों के साथ बहुत ही गहरा रिलेशन हुआ करता है। और दरअसल ये पूरा धंधा जो है भारत में ही नहीं, भारत से बाहर भी आतंकवादियों के फिनेंशियल सपोर्ट का एक रीढ़ बना हुआ है, बैकबोन बना हुआ है। पंजाब के संदर्भ में हमें ये नेक्सस तोड़ना है। ये नेक्सस जितना जल्दी, जितना आसानी से हम तोड़ पाएंगे, हम उस पर उतनी आसानी से कब इस विचारधारा को रोक पाने में सक्षम होंगे। अगली चीज़ कि अभी मैंने आपको बताया कि जगह-जगह गुरुद्वारों में जरनैल सिंह भिंडरावाले की तस्वीर लगी या लगनी शुरू हुई है। इस बंदे को भी गुरुद्वारों से सपोर्ट मिला है और मिल भी रहा है। अभी दो चार दिन पहले आपने देखा होगा, एक महिला ने अपने गाल पे वो लगा करके, तिरंगा झंडा लगा करके प्रवेश करने की कोशिश की थी, तो वहाँ पर गुरुद्वारे के सेवादार ने रोक दिया था कि ये पंजाब नहीं, ये इंडिया नहीं पंजाब है। इस तरह के गुरुद्वारों के, इस तरह के लोग जो वहाँ पर पल रहे हैं, यानी कि गुरुद्वारे अगर देश की एकता अखंडता के संदर्भ में आड़े आ रहे हैं, तो जब मदरसों का सर्वे हो सकता है और मदरसों के विरुद्ध कार्रवाई हो सकती है, तो इनके विरुद्ध क्यों नहीं? अगर ये प्रमाणित होता है कि कोई गुरुद्वारा संलिप्त रहा है तो उसके विरुद्ध भी कार्रवाई करनी होगी। हालांकि ये संवेदनशील मुद्दा है, चूंकि ये धर्म जुड़ जाता है। अभी भी अमृतपाल की गिरफ्तारी हुई है तो उस गुरुद्वारे के अंदर नहीं गई है पुलिस, उसने उसे बाहर बुलाया है, चारों तरफ से घेर के बाहर बुलाया गया है। ठीक है, जो धार्मिक स्थल है उनकी मर्यादा की रक्षा की जानी चाहिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन धार्मिक स्थल अपनी मर्यादाओं को तोड़ने लगे तो, धार्मिक स्थलों पर उपस्थित व्यक्ति अगर उन मर्यादाओं को तोड़ने लगे तो धर्म की मर्यादा राष्ट्र की मर्यादा से बड़ी नहीं हो सकती। वहाँ पर हमें उन गुरुद्वारों को चिन्हित करना होगा जो खालिस्तान समर्थक हैं, जो पृथकतावादी गतिविधियों में लिप्त हैं, और गुरुद्वारे पर कार्रवाई न हो लेकिन उस गुरुद्वारे के जत्थेदार पर, उसके ग्रंथी पर, उसके सेवादार पर यदि वो ऐसी गतिविधियों में लिप्त पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जानी चाहिए। यदि ज़रूरत पड़े तो शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी एक्ट को भी संशोधित करने की ज़रूरत हो तो संशोधन होना चाहिए। शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का जो एक्ट आया था वो गुरुद्वारों में संशोधन को लेकर के ही आया था। गुरुद्वारों के महंतों के जो उस वक्त के उन्नीस सौ बीस इक्कीस के समय में जो उनकी तानाशाहियाँ चल रही थीं, जो उनकी अय्याशियाँ चल रही थीं, उनके अगेंस्ट ही ये एक्ट आया था।
तो एक बार आ सकता है तो दोबारा क्यों नहीं? अगर ये गुरुद्वारे राष्ट्र की एकता अखंडता को खंडित करने के स्थल बन रहे हैं या शरण स्थल बन रहे हैं तो उन पर तो काम करना पड़ेगा। कोशिश तो ये की जानी चाहिए कि जो भी जत्थेदार नियुक्त हो, जो भी ग्रंथी नियुक्त हो, जो भी सेवादार नियुक्त हो, उन्हें राष्ट्र की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखने का एफिडेविट लिया जाए। अगर ये किया जा सकता है, अगर इसके लिए ज़रूरी हो तो कानून में संशोधन किए जाए। ये आवश्यक है, विधायी कार्य कार्रवाई आवश्यक है, वह होनी चाहिए। उसके साथ एक बड़ी समस्या जो ये है डिप्लोमेटिक लेवल पर, जिसे हम टैकल नहीं कर पा रहे हैं वास्तव में, वो ये है कि अभी मैंने बताया कि इसमें तमाम संगठन और सिख पृथकतावादी सिख लोग जो कि कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, लंदन में रह रहे हैं। कमाल की बात यह कि सभी सरकारें हमारी मित्र सरकारें हैं, सबके साथ हमारे अच्छे संबंध हैं। और इन अच्छे संबंधों का परिणाम ये होना चाहिए कि उनके देश से हमारे देश के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो, लेकिन ऐसा हो रहा है और वहाँ की सरकारें अभिव्यक्ति के आज़ादी के नाम पर इनको छूट दिए हुए हैं। तो जैसे हम कूटनीतिक स्तर पर हमें दो तीन काम करने पड़ेंगे। पहली चीज़ तो ये कि जिस प्रकार से हम किसी भी देश से अब कोई स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करते हैं तो उसमें कश्मीर पर क्लॉज होता है, टेररिज्म पर, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पर क्लॉज होता है। अब हमें उस पर पंजाब खालिस्तान समर्थकों पर भी क्लॉज लाना पड़ेगा कि हमारे स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में सिर्फ कश्मीर हमारे केंद्र में नहीं है, पंजाब के खालिस्तानी भी आपके यहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ भी आपको हमें सूचना देनी है, उनके खिलाफ भी कार्रवाई करनी होगी। इस तरह की चीज़ें। साथ में पंजाब का आतंकवाद और कश्मीर का आतंकवाद दो अलग-अलग आतंकवाद है, ऐसा है नहीं। ऐसा करने की, ऐसा प्रोजेक्ट करने की कोशिशें की जा रही हैं। भारत सरकार को कोशिश करनी होगी कि भारत सरकार इन पंजाब के जो खालिस्तानी पृथकतावादी हैं उनके पाकिस्तान के आईएसआई से क्या संबंध है, उन संबंधों के साक्ष्य विदेशी सरकारों के सामने वो पेश करे, उन्हें इस बात के लिए कन्विंस करे कि पाकिस्तान से समर्थित दोनों हैं, चाहे वो कश्मीर हो या पंजाब। उनको जब इस बात के लिए कन्विंस कर लिया जाएगा तब शायद वो सरकारें हमारी इस समस्या के प्रति गंभीर होंगी और अपने देश में इस तरह की कार्रवाइयों को रोकने की कोशिश करेंगी। तीसरी चीज़ जो करनी होगी वो ये करनी होगी कि ये जब सारा घटनाक्रम चल रहा था ना, जब वो अगस्त में अमृतपाल आया, उस वक्त विदेशों में एक चीज़ हुई थी कि जहाँ जहाँ पाकिस्तानी राजनयिक थे वो पाकिस्तानी राजनयिक विदेशों में वहाँ के अगर गुरुद्वारे मौजूद हैं तो गुरुद्वारों का विजिट कर रहे थे। यानी कि ये काम बहुत पहले से चल रहा था, इसका प्लॉट बनाने का काम।
हमें प्रश्न उठाना चाहिए कि हमारे डिप्लोमेट क्या कर रहे थे। और अगर मान लीजिए कि विफलता हो भी गई तो चलिए कोई बात नहीं है, आगे से सचेत रहें कि इंडियन डिप्लोमेट्स जो विदेशों में हैं उनको इस चीज़ पर निगाह सतत रखनी होगी कि पाकिस्तान के डिप्लोमेट क्या कर रहे हैं, विशेष करके इस संदर्भ में क्या कर रहे हैं, उसकी सूचना जुटाएं, उसकी सूचना भारत सरकार तक प्रेषित करें। तो कूटनीतिक स्तर पर भी हमें काम करना पड़ेगा और ज़रूरी काम, क्योंकि मेनली जो फिनेंशियल फंडिंग है ना वो बाहर से ही आ रही है और उसको रोकने के लिए जब तक बाहर की मित्र सर, जो हमारी मित्र सरकारें हैं वो एक्टिव नहीं होती तो हम भी बहुत सफल नहीं हो सकते। अगली चीज़, पंजाब का औद्योगिकरण। अभी मैंने चर्चा की थी। आज की स्थिति क्या है कि पंजाब पूरा देश छः परसेंट के आसपास के रेट से बढ़ रहा है जीडीपी, पंजाब दो परसेंट के रेट से। पंजाब कभी पर कैपिटा इनकम के हिसाब से देश में पहले नंबर पर हुआ करता था, आज सोलहवें नंबर पर है। जब तक ये स्थिति बनी रहेगी तब तक आप स्थिति में बाकी स्थितियों में सुधार की कल्पना नहीं कर सकते। तो पंजाब की तरफ उद्योगों को लौटना होगा और ये लौटाने का काम कौन करेगा? स्थानीय सरकार और केंद्र सरकार, दोनों को ये कोशिश करनी होगी कि जिस तरह से कश्मीर को हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पर चीज़ें बदलें, वैसा बदलाव हमें पंजाब के लिए भी चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर के लेवल पे, इंडस्ट्री के लेवल पे हमें वैसा बदलाव पंजाब के लिए चाहिए। पंजाब के युवकों को नौकरी मिलनी चाहिए। वह बदलाव जब आएगा, जो मैं बार-बार कह रहा हूँ, पंजाब का लड़ाकू सिख अब किसान सिख, वो इंडस्ट्रियल सिख में तब्दील होगा, तब चीज़ें बदलेंगी। अगली चीज़, संवैधानिक सुधार। थोड़ी सी चर्चा इस चीज़ पर। लॉ एंड ऑर्डर को शुरू से ही राज्य सूची में रखा गया और समस्या ये होती है कि राज्य सूची में रहने का असर ये होता है कि केंद्र सरकार को ये लग भी रहा है कि कहीं कुछ गलत हो रहा है तो वो सीधे हस्तक्षेप नहीं कर सकती, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर राज्य सूची का विषय है। तो पानी जब सिर के ऊपर चला जाता है तब कार्रवाइयां होनी शुरू होती हैं। क्या हम ऐसी कोई संवैधानिक व्यवस्था नहीं ला सकते कि लॉ एंड ऑर्डर को हम समवर्ती सूची में ले जाएं? ये बहुत जरूरी है। लॉ एंड ऑर्डर ये कंकरेंट लिस्ट में जाना चाहिए, ये कंकरेंट लिस्ट में जाना चाहिए कि राज्य सरकार के पैरेलल केंद्र सरकार के पास भी ये अधिकार रहे कि उसे लगे कि कहीं कुछ गलत हो रहा है तो वो अपने से स्टेप ले ले।
हालांकि जब ये संशोधन होगा तो राज्य सरकारें चीखेंगी कि उनके हक में हकमारी हो रही है, लेकिन राष्ट्र सबसे पहले है, उसके साथ कोई समझौता नहीं किया जा सकता। दूसरी चीज कि राज्यों के दायित्वों की समीक्षा होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। और हाल के वर्षों में तो मतलब कुछ हद ही हो गई है। राज्यों के दायित्व की समीक्षा होनी चाहिए। कुछ राज्यों के मुख्यमंत्री देश के प्रधानमंत्री की तरह, संप्रभु शासक की तरह व्यवहार करने लगे हैं। उन्हें ये लगता है कि वो उस राज्य के मुख्यमंत्री नहीं, उस राज्य के प्रधानमंत्री। और ये प्रवृत्ति संघवाद पर चोट करती है। यह प्रवृत्ति हमारे देश के नेशनल इंटीग्रेशन पे चोट करती है। और किसी भी स्थिति में संघवाद कमजोर मजबूत वो बाद की बात है, किसी भी मुख्यमंत्री को संप्रभु व्यवहार करने की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए, नहीं दी जा सकती। इस पर भी संविधान में संशोधन की ज़रूरत है। हालांकि संविधान में आर्टिकल्स हैं इसको लेकर के, लेकिन जो विशेष करके जो विपक्षी सरकारें हैं, विपक्षी दलों की सरकारें हैं, वहाँ पर तो राज्य के मुख्यमंत्री कुछ अजीब व्यवहार करने लगे हैं। उन्हें उनके संवैधानिक दायित्व की याद दिलाया जाना बहुत जरूरी है। तीसरी चीज, आर्टिकल थ्री सिक्स, थ्री फिफ्टी फाइव, ये एक ऐसा आर्टिकल है जो आज तक इस्तेमाल नहीं हुआ। ये आर्टिकल भारत सरकार को, संघ सरकार को ये अनुमति देता है, ये पावर देता है कि किसी राज्य के किसी भी हिस्से में, पहली चीज़ तो उसे एक दायित्व देता है कि भारत की सुरक्षा का दायित्व उस पर है, और विशेष करके बॉर्डर स्टेट है तो वहां पर ये एप्लीकेबल है। भारत की सुरक्षा का दायित्व उस पर है, भारत की सरकार संविधान के मुताबिक चले इसका दायित्व उसके ऊपर है, और इस दायित्व को प्राथमिकता देते हुए 355 का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। 355 के जरिए भारत की सरकार किसी भी राज्य के किसी छोटे से हिस्से को अपने नियंत्रण में लेकर के उचित कार्रवाई कर सकने का अधिकार रखती है, और दुर्भाग्य से इसका आज तक प्रयोग नहीं हुआ है। अगर स्थितियां नाक के ऊपर पानी जाता है ऐसी आती हैं तो वहाँ पर आर्टिकल 355 का यूज किया जाना चाहिए। ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें करनी होंगी। अगर हम कर पाएंगे तो हम इस पंजाब की समस्या को बुद्धिमत्तापूर्ण ढंग से निपट पाएंगे। धन्यवाद, नमस्कार। अगला वीडियो हम आपको अल्टरनेट डे देते रहेंगे, यानी परसों अगला वीडियो आएगा आपका। धन्यवाद।